नमस्कार दोस्तों, आज हम एक ऐसी इन्वेस्टमेंट ऑप्शन के बारे में बात करने वाले हैं जिसमें चाहे कोई अमीर हो, मिडिल क्लास हो या गरीब हो, जॉब करता हो या बिजनेस करता हो, कोई 18 साल का हो या कोई 60 साल का हो, सभी के लिए प्रॉफिटेबल स्कीम है। इस investment scheme का नाम है Public Provident Fund, जिसे शॉर्ट टर्म में PPF भी बोलते हैं। ये एक ऐसी फाइनेंशियल स्कीम है जो ज़बरदस्त रिटर्न देती है और बहुत सारे रिस्क को कवर करती है, यानी 100% रिस्क फ्री स्कीम है ये। ये हमें टैक्स बेनिफिट भी देती है और सबसे इम्पोर्टेंट बात तो ये है कि ये हमें लीगल इम्यूनिटी देती है, जिसके बारे में ज़्यादा लोग नहीं जानते। तो इस video में हम PPF के बारे में डिटेल में बताएंगे और इसके बारे में कई ऐसी चीज़ें जानेंगे जो हर किसी को मालूम ही नहीं होती, जैसे returns, eligibility, lock in period, risk, tax benefit और PPF Calculator से कैलकुलेट करके भी देखेंगे कि कैसे आपकी छोटी-छोटी इन्वेस्टमेंट आपको लाखों का रिटर्न दे सकती है। तो चलिए video को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले शॉर्ट में हम ये समझ लेते हैं कि आपकी PPF Scheme है क्या। तो देखिए, PPF एक ऐसी स्कीम है जो आइडियल होती है उन लोगों के लिए जो कंसिस्टेंट रहकर हाई रिटर्न कमाना चाहते हैं और रिस्क इसमें बिल्कुल भी नहीं होता, क्योंकि ये स्कीम Government of India द्वारा चलाई जाती है, इसलिए इसमें गारंटेड रिटर्न्स होते हैं जो भारत के एक बड़े हिस्से की फाइनेंशियल नीड को प्रोटेक्ट करने के लिए होते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, PPF में इन्वेस्ट किए हुए मार्केट फंड्स जो हैं वो लिक्विड नहीं होते। इसका मतलब ये है कि जैसे म्यूचुअल फंड और स्टॉक्स होते हैं वो स्टॉक मार्केट पर डिपेंड करते हैं, कभी ऊपर जाएगा तो कभी नीचे जाएगा, लेकिन आपको इसमें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं होती, चाहे मार्केट में कुछ भी हो, आपके रिटर्न्स फिक्स्ड हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इन्वेस्टमेंट अमाउंट की कि आप इस स्कीम में कितना पैसा लगा सकते हैं। तो देखिए, इस स्कीम में मिनिमम पाँच सौ रुपये आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, मैक्सिमम डेढ़ लाख रुपए तक इन्वेस्ट कर सकते हैं। मान लीजिए अगर आप इसमें पाँच या दस लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आपको हर साल डेढ़ डेढ़ लाख रुपए करके इन्वेस्ट करना होगा। आप डेढ़ लाख से ज़्यादा एक साल में इन्वेस्ट नहीं कर सकते। और एक और ज़रूरी बात, अगर आपने अपने PPF account में एक साल में पाँच सौ रुपये नहीं जमा किए तो आपका PPF account डीएक्टिवेट हो जाएगा। तो फिर ये दोबारा से एक्टिव कराने के लिए आपको पचास रुपये हर साल फ़ाइन देना होगा। इसलिए आप हर साल अपने PPF account में पाँच सौ रुपये ज़रूर जमा किया करें। अब बात करें इंटरेस्ट की, इस स्कीम पर आखिर कितना इंटरेस्ट मिलता है तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, PPF का interest rate भारत सरकार मतलब Government of India द्वारा तय किया जाता है। इस स्कीम का मेन एम ये होता है कि जितने भी देश में कमर्शियल बैंक हैं और वो जो भी investment scheme चला रहे हैं उससे ज़्यादा इंटरेस्ट आपको मिले।
अगर PPF की करंट रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करें तो वो है सात पॉइंट एक परसेंट, जो हर तीन महीने बाद Government of India रिवाइज करती है हमारी महंगाई और मार्केट के हिसाब से। कई लोग सोच रहे होंगे कि बस सात पॉइंट एक परसेंट इंटरेस्ट रेट इतना कम, लेकिन मैं आपको बता दूं, अगर आप इसके टैक्स बेनिफिट जानेंगे तो ये आपके लिए एक फ़ायदेमंद स्कीम साबित होगी। तो अब हम चलते हैं PPF Calculator पर और जानते हैं आपके कितने पैसे इन्वेस्ट करने पर आपको कितना रिटर्न मिलने वाला है। तो देखिए, अगर आप इसमें डेढ़ लाख रुपए पर ईयर इन्वेस्ट करेंगे, मतलब महीने का बारह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ, जिस पर इंटरेस्ट रेट सात पॉइंट एक परसेंट मिलेगा और इसका मिनिमम टाइम पीरियड जो है वो पंद्रह साल का है। मतलब पंद्रह साल में साढ़े बाईस लाख रुपए का अमाउंट आप इसमें इन्वेस्ट करोगे तो आपको मैच्योरिटी पर चालीस लाख रुपए से ज़्यादा का अमाउंट मिलेगा। मतलब आपको आपके अमाउंट पर अठारह लाख से ज़्यादा का तो सिर्फ इंटरेस्ट मिलेगा। अब मैं आपको बताऊंगा इस प्रॉफिट को आप कंपाउंडिंग के जरिए कैसे आप डबल कर सकते हैं। तो देखिए, अभी आपने देखा पंद्रह साल में इंटरेस्ट से हमें सीधा अठारह लाख रुपए का प्रॉफिट होता है, लेकिन अगर आप टाइम पीरियड को पाँच साल और बढ़ा देते हैं तो आपका प्रॉफिट अठारह लाख से बढ़कर छत्तीस लाख हो जाता है, मतलब सीधा डबल हो जाता है। और ये होती है कंपाउंडिंग की पावर। वहीं अगर आप इसे पाँच साल और बढ़ा देते हैं, यानी पच्चीस साल अगर आप कर देते तो आपको पैंसठ लाख रुपए का प्रॉफिट होगा। अब आते हैं एलिजिबिलिटी पर, मतलब कौन-कौन अप्लाई कर सकता है। तो देखिए, पहली कंडीशन तो ये है कि आप एक इंडियन सिटीज़न होने चाहिए और आप सिर्फ एक ही PPF अकाउंट खोल सकते हैं। और तीसरी कंडीशन ये होती है कि आप माइनर के नाम पर अकाउंट खोलना चाहते हैं तो आप माइनर के नाम पर भी अकाउंट खोल सकते हैं जो अठारह साल से नीचे के हैं। अब चौथी और लास्ट कंडीशन तो ये है कि एनआरआई और हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली इस स्कीम में इन्वेस्ट नहीं कर सकते, लेकिन वो एनआरआई जिन्होंने स्कीम में पहले से इन्वेस्ट कर रखा है, जब वो इंडिया में रहते थे या जब वे इंडियन सिटीज़न थे, वो लोग ये स्कीम कंटिन्यू कर सकते हैं, वो भी पंद्रह साल के लिए। मतलब वो लोग इसको एक्सटेंड नहीं करवा सकते। अब आते हैं लॉक इन पीरियड पर कि आखिर इस स्कीम में कितना पैसा साल के लिए जमा करना होता है। PPF यानी Public Provident Fund का लॉक इन पीरियड एक क्रूशियल टाइम होता है। इन्वेस्टर्स के लिए ये लॉक इन पीरियड पंद्रह साल का होता है, यानी मिनिमम आप पंद्रह साल के लिए इन्वेस्ट कर सकते हैं, जो कि अकाउंट खोलने के साथ ही शुरू हो जाता है। अब यहाँ पर बहुत सारे लोग ये भी सोच रहे होंगे कि अगर पंद्रह साल से पहले इमरजेंसी में हमें पैसे निकालने की ज़रूरत पड़ गई तो क्या करेंगे। तो देखिए, इसके लिए भी यहाँ पर एक सोल्यूशन है और इसका सोल्यूशन ये है कि कुछ विशेष परिस्थितियों में आप अपने पैसे निकलवा सकते हैं, लेकिन ये पैसे तभी निकाले जा सकते हैं जब आपकी PPF अकाउंट को पाँच साल हो चुके हों। यानी मान लीजिए आपने अपना PPF अकाउंट दो हज़ार दस में खोला था, तो पाँच साल के बाद यानी दो हज़ार पंद्रह के बाद ही आप इसमें से पैसे निकाल सकते हैं, वो भी ओनली पचास परसेंट तक का अमाउंट ही आप इसमें से निकाल सकते हैं।
इसको आसानी से समझने के लिए हम एक उदाहरण ले लेते हैं। मान लीजिए हमारे PPF अकाउंट में 10 लाख रुपए हैं और हमें पाँच साल पूरे हो चुके हैं पैसे डालते हुए, तो छठे साल में हम पाँच लाख रुपए तक हम निकाल सकते हैं। ये 50 परसेंट आप सिर्फ एक साल में एक ही बार निकाल सकते हैं। अगर आपको दोबारा निकालने तो आपको दूसरे साल निकालने होंगे, मतलब एक साल में आप एक ही बार पैसे निकाल सकते हैं। इस तरीके से आप छठे साल में निकाल सकते हैं, सातवें साल में निकाल सकते हैं। ऐसे करके आप एक ही करके दो बार जो है आप पैसे निकाल सकते हैं। अब आते हैं इसके टैक्स बेनिफिट पर। PPF अकाउंट पर गवर्नमेंट इनकम टैक्स एग्जम्पशन देती है। इस इन्वेस्टमेंट का पूरा अमाउंट Income Tax Act 1961 के सेक्शन 80C के तहत आप क्लेम कर सकते हैं और वेव करवा सकते हैं। यानी आप हर साल डेढ़ लाख रुपए तक का एग्जम्पशन हर साल आप ले सकते हैं, जो इस स्कीम का मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट है। और एक बात, इस पर आपको जो भी इंटरेस्ट मिलेगा वो 100% टैक्स फ्री होगा। अब आते हैं लास्ट और इम्पोर्टेंट पॉइंट पर, जो है लीगल इम्यूनिटी। PPF अकाउंट में हमें financial security ही नहीं बल्कि लीगल इम्यूनिटी भी मिलती है। आपकी PPF अकाउंट में रखे गए फंड्स को कोई भी कोर्ट किसी भी ऑर्डर के साथ अटैच नहीं कर सकता। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आपने देखा होगा कि किसी को बिजनेस में लॉस हो जाता है या कोई केस चल रहा होता है तो कोर्ट उसके म्यूचुअल फंड्स, प्रॉपर्टी वगैरह बेच के पैसे को रिवील करता है। लेकिन PPF में आपको लीगल इम्यूनिटी मिलती है, मतलब कोई भी कोर्ट आपके PPF फंड को अटैच नहीं कर सकता। ये आपके और आपकी फैमिली के अच्छे भविष्य के लिए एक अच्छी स्कीम है। तो आशा करता हूँ आप सभी को ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए। धन्यवाद।